ये है कीमा, मैं बना रही कीमा, मैंने लिया आधा किलो कीमा और अब मैं एक कुकर में तेल को गरम करूँगी। है इस कुकर में, ये कुकर में ऑयल है, मैं इसको गरम कर रही हूँ। ऑयल गरम हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी खड़े मसाले। खड़े मसाले मेरे पास है लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, काली मिर्च, सब सब खड़े मसाले हैं, इसमें ऐड करूँगी। मैंने खड़े मसाले को इसमें डाल दी हूँ और ये अभी तड़क रहा है। सारे डाल दिए, अब मैं इसमें डालूँगी दो कटी हुई प्याज। प्याज डाल दी, इसको मैं अच्छे से ब्राउन कर लूँगी। प्याज लाल हो गई है, अब मैं इसमें डालूँगी कीमा। कीमा है, आधा किलो तक कीमा है। स्लो करके डालना है कि तेल ना उड़े। अब मैं इसको अच्छी तरह से चला दूँगी। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मतलब एक भरा चम्मच भर के। इसमें एक चम्मच तक भर के मैं डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसको चला लूँगी, इसमें डालूँगी एक कटा हुआ टमाटर और चार पाँच कटी हुई हरी मिर्च। मैं इसमें डालूँगी आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। और इसमें मैं मिर्ची की बुक्की आधी चम्मच डालूँगी, क्योंकि मिर्ची मैंने कटी हुई हरी मिर्च ली है, इसलिए मैं मिर्ची का यूज़ कम करूँगी इसमें। और अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच गरम मसाला। अब मैं इसको अच्छे से चला के कुकर बंद कर दूँगी। मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया था तो मैं नमक डालूँगी, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डालो। और नमक डालने के बाद मैं कुकर की सीटी लगा दूँगी और तीन सीटी तक इसको सीटी आने दूँगी। और इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि कीमा अपना पानी छोड़ता है, टमाटर छोड़ेगा अपना पानी और फिर ये भुन भी जाएगा उसमें ही और इसका गल भी जाएगा। ठीक है, मैं इसको सीटी लगाती हूँ, तीन सीटी के बाद कुकर को खोलूँगी। ये चार आलू हैं, मैं इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी और मैं इसको कीमे में यूज़ करूँगी। ये देखो कीमा मैंने तीन सीटी निकाल के मैंने इसको बुझा दिया है। इसमें बिल्कुल पानी ख़त्म हो गया है और ये तेल छोड़ दिया, मैं इसको भून लूँगी अच्छे से। अब भूनने के बाद मैं इसमें आलू और फ्रोज़न मटर डाल के फिर एक सीटी लगा दूँगी और कीमा रेडी हो गया। और अपने हिसाब से हम लोग थोड़ा सा पानी डाल देंगे, अगर जिसको ज़्यादा पानी चाहिए वो ज़्यादा डाल सकता है। मैं थोड़ा सा ही पानी डालूँगी। ये देखो एकदम अच्छी तरह से भुन गया है।
ये डाल रही हूँ मैं आलू, कटे हुए आलू डाल रही हूँ। और फिर मैं फ्रोज़न मटर डाल के चला के आधा ग्लास पानी डाल दूँगी। ये फ्रोज़न मटर मैं इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसमें फ्रोज़न मटर डाल के इसको चला दूँगी। ये अच्छे से चल चुका है, अब मैं इसमें आधा ग्लास पानी डाल दूँगी। अब मैंने इसमें आधा नहीं, पूरा एक ग्लास पानी मिला दी हूँ। अब इसके बाद मैंने कटा हुआ इसमें धनिया डाल दूँगी। मैंने इतने सारे धनिया कटे हुए डाल दी हूँ। और इसके बाद मैं एक सीटी लगा दूँगी, जिसकी वजह से धनिया की खुशबू भी इसमें फैल जाएगी और आलू और मटर भी गल जाएँगे। फिर इसके बाद मैं आपको सर्व करके बताऊँगी। तो मैं अच्छी तरह से चला लूँगी। अब सर्व करने के लिए रेडी, खाने के लिए रेडी एकदम।